नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अनअकैडमी के let's crack UPSC CSE Hindi channel पर। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सूक्ष्म जीव कई बार हमारे लिए लाभकारी होते हैं और कई बार ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा विनाशकारी या मृत्यु लाने वाले हो सकते हैं। जी हाँ, हाल ही में एक मामला सामने आया है जहाँ पर ब्रेन ईटिंग अमीबा नामक एक शब्द चर्चा में है। जी हाँ, और ये जो चर्चा है ये पहली बार नहीं हो रही है। अगर आपको याद होगा पिछले साल यानी 2023 में भी कई बार इसका मामला सामने आया है। इसको ब्रेन ईटिंग अमीबा या Naegleria Fowleri के नाम से हम जानते हैं। आज इस टॉपिक पर फिर से इस पर विस्तार से बात करेंगे, कैसे होता है, क्या प्रभाव छोड़ता है, क्या लक्षण होते हैं और कैसे इसका इलाज किया जा सकता है। एक आम जागरूकता के नाते ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही प्रीलिम्स की परीक्षा और मेंस के स्तर पर जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का खंड है उसमें भी ऐसे सवाल निकलते हैं। इसके अलावा ह्यूमन हेल्थ, वहां पर भी टॉपिक जुड़ता है। तो नाम क्या दिया हुआ है, Naegleria Fowleri, इसे ही कह रहे हैं ब्रेन ईटिंग अमीबा। खबर देखेंगे तो what is Naegleria fowleri और brain eating amoeba which led to a five year old girl's death in Kerala. एक पाँच वर्षीय लड़की केरल में उसकी ब्रेन ईटिंग अमीबा की वजह से डेथ हो गई या मृत्यु हो गई। क्या था पूरा मामला विस्तार से जानेंगे। तो वैसे जैसा कि हम क्लियर कर ले पहले, ये जो टॉपिक है जीएस पेपर थ्री से जुड़ेगा और विज्ञान एवं तकनीक जीएस पेपर वन से जुड़ेगा, स्वास्थ्य, ठीक है, और प्रीलिम्स की परीक्षा है ना, प्रारंभिक परीक्षा में भी इसका कोई ऑप्शनल या एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इस तरह के सभी खंडों को पढ़ने के लिए आप अनअकैडमी से जुड़ सकते हैं। और हाल ही में आप देखेंगे इसका जो कोर्स का प्राइस है यहाँ पर दिया हुआ है तीस हज़ार रुपये में। एक स्पेशल ऑफर के तहत आप इसे अवेल कर पाओगे। बहुत सारे बैचेस हैं जो शुरू हो गए हैं, जैसे 18 मई को आरंभ बैच और 30 मई को ट्रायम्फ बैच इंग्लिश मीडियम में शुरू होने जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं तो ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज़ को ले सकते हो। प्रीलिम्स के लिए ये टेस्ट सीरीज़ चलाई जा रही है। सी सेट में कोई कन्फ्यूज़न है, सी सेट में कोई टेंशन है, समझ में नहीं आ रहा है, तो आप एक कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स ले सकते हो और इसकी फ़ीस बहुत कम रखी गई है। जो भी बेस्ट टीचर हैं अनअकैडमी के वो इसे कराएंगे, जैसे कि मधुकर सर। इसके अलावा 26 मई को एक टेस्ट होना है, all India prelims mock test, इसको ज़रूर एनरोल कीजिएगा। जिस तरह से 16 जून को होने वाले एग्जाम में दो पेपर आपको मिलेंगे, जीएस पेपर वन और टू, वैसे ही आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। सुबह साढ़े नौ बजे पेपर वन होगा और उसके बाद साढ़े बारह बजे सी सेट का पेपर लगाया गया है, ठीक है। इसको दे करके आप अपनी तैयारी का मूल्यांकन कर पाएंगे और समझ पाएंगे कि आगे और कैसे बेहतर आपको करना है। वापस आते हैं हमारे टॉपिक पर। तो Naegleria Fowleri के बारे में हम बात कर रहे थे, यानी कि दिमाग खाने वाला अमीबा। इसके संक्रमण के चलते केरल की एक बच्ची पाँच साल की थी।
कहीं नदी वगैरह में नहाने गई थी, जिसके बाद उसको ये संक्रमण हो गया और उसकी वजह से कोझिकोड के सरकारी हॉस्पिटल में वो एडमिट थी और वहाँ पर ही उसकी कुछ समय के बाद मृत्यु हो गई। यहाँ पर एक शब्द है, इसको कहते हैं प्राइमरी एमेबिक मेनिंगोइंसेफेलाइटिस, यानी कि P A M P A M इसे हिंदी में कहेंगे प्राथमिक अमीबा या अमीबिक मेनिंगोइंसेफेलाइटिस, ठीक है। पहले भी ऐसे कई सारे मामले सामने आए हैं और कई बार मृत्यु हुई है, यानी कि ये पहला मामला नहीं है जहां पर आपको ऐसी घटना देखने को मिल रही है। नाउ द क्वेश्चन इज कि what is primary amoebic meningoencephalitis और पीएएम, क्या होता है ये? देखिए, इतना कॉमन नहीं है ये, ये थोड़ा सा रेयर है और अमीबा के माध्यम से होने वाला एक संक्रमण है। अमीबा क्या करता है? अमीबा हमारे नाक के रास्ते से हमारे मस्तिष्क तक पहुंच जाता है और मस्तिष्क को क्षति पहुंचाना शुरू कर देता है। टेक्निकली इसको कहा गया है कि दिमाग को खा लेता है। अब खा लेगा तो हमारा दिमाग अपने आप में बहुत सारी कोशिकाओं को खो देगा और उसकी वजह से किसी व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है। और क्योंकि आपको पता है अमीबा एक सूक्ष्म जीव है या एक कोशिकीय जीव है जो अक्सर नदियों तालाबों के आसपास आपको मिलेगा। तो ये दुनिया भर के गर्म ताजे पानी और मिट्टी में रहता है और सामान्य रूप से किसी को संक्रमित नहीं करता। यानी ऐसा नहीं कि आप कहीं पर खेल रहे हैं और ये आकर के आपके ऊपर छलांग लगा देगा, या कभी मान लीजिए आपने कोई दूषित पानी पी लिया जिसमें इसका संक्रमण रहा होगा तो उस समय भी आपको ये संक्रमित नहीं कर पाएगा, बशर्ते कि आपके शरीर में एंटर ना करे, है ना। तो इसके लिए 46 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान अच्छा होता है इसके डेवलपमेंट के लिए, और फिर ये लंबे समय तक नॉर्मल टेम्परेचर पर रहता है। अमीबा आप देखोगे गर्म ताजे पानी में आपको मिलेगा, जैसे झील है, नदी है, स्विमिंग पूल है या स्प्लैश पैड है जहाँ पर लोग आ, मनोरंजन करने जाते हैं गर्मियों के दिनों में। आपने वाटर पार्क वगैरह सुने होंगे, तो ऐसे वाटर पार्क जिनका रखरखाव ठीक से ना किया जाए वहाँ पर अक्सर इसका प्रभाव देखने को मिलेगा, या कभी सफाई नहीं हुई है, क्लोरीनीकरण नहीं हुआ है, वहाँ पर आपको इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। तो ये नाक के जरिए हमारे मस्तिष्क तक पहुंच जाता है और ब्रेन की कोशिकाओं को नष्ट कर देता है। एक बात ध्यान रखिएगा कि ये गैर संचारी रोग है। इस तरह का भी कोई क्वेश्चन बन सकता है कि क्या पीएएम एक संचारी रोग है। संचारी का मतलब है कि एक व्यक्ति से किसी दूसरे व्यक्ति में हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। लेकिन अगर आप कहीं नदी या किसी झरने या झील के आसपास नहा रहे हैं, उसमें डूबे हुए हैं, तो संभवतः आपके नाक के माध्यम से ब्रेन तक पहुंच सकता है, ठीक है। तो ये फिर इसीलिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है और बहुत नुकसान पहुंचाता है। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति से संक्रमित हो गया है तो लक्षण क्या होंगे? देखिए, शुरुआती कुछ गंभीर लक्षण आपको दिख सकते हैं, या शुरुआत में आपको लगेगा कि सर दर्द हो रहा है, बुखार आ रहा है, मतली आ रही है, उल्टी आ रही है, लेकिन बाद में आप देखोगे ये लक्षण गंभीर होंगे, है ना। जैसे किसी की गर्दन में अकड़न हो सकती है, उसको भ्रम जैसा कुछ लग सकता है, दौरे पड़ सकते हैं, और याददाश्त जा सकती है, कोमा में जा सकता है। जो जो चीज़ें हमारे मस्तिष्क के कंट्रोल में हैं वो सभी चीज़ें एक तरीके से फेल होने लग जाएंगी। तो हम कह सकते हैं यूरोप का देखिए एक सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल है एंड प्रिवेंशन सीडीसी, तो इन्होंने कहा है कि पीएएम के अधिकांश लोग लक्षण शुरू होने के एक से अट्ठारह दिनों के अंदर ही मर जाते हैं, क्योंकि ब्रेन पर बहुत तेज़ी से इम्पैक्ट होगा और ब्रेन का इलाज करना इतना संभव है नहीं। तो अगला एक सवाल ये भी होगा कि सर इसका इलाज होता कैसे है, है ना, कैसे हम इसका इलाज करेंगे? तो देखिए अभी के समय कोई प्रभारी उपचार ऐसा है नहीं, कोई ऐसा इफेक्टिव ट्रीटमेंट नहीं है जो डायरेक्टली आपने गोली खिलाई और कोई ठीक हो जाएगा। केवल कुछ सिम्टम्स हैं जिनको कम करके और दवाओं के संयोजन के माध्यम से कई सारी दवाओं को मिला करके फिर इसका इलाज करने की कोशिश की जाती है। जैसा आपने कोविड के टाइम पर देखा था, लोग अलग-अलग दवाइयाँ लेकर के आते थे कि लो भाई आज अजिथ्रोमाइसिन खा लो, आज पैरासीटामोल खा लो, डोलो खा लो, कई तरह की दवाइयाँ थी। हालांकि इसमें कुछ दवाइयों के नाम है, आप ध्यान रखिएगा। एक का नाम है एम्फोटेरिसिन बी, एक है एजिथ्रोमाइसिन, इसमें भी है, फ्लूकोनाजोल, रिफेम्पिन और मिल्टेफोसिन और डेक्सामेथासोन, ये कुछ दवाइयों का कॉम्बिनेशन है जो इसके ट्रीटमेंट में उपयोग किया जाता है। और संभवतः फिर आपको पता है कि कई सारे मामलों में हुआ क्या है, जैसे अगर हम देखेंगे इसके पहले भी बहुत से मामले सामने आए थे। जुलाई 2023 में आप देखेंगे तो अलप्पुझा केरल में एक 15 साल के लड़के की इससे मौत हो गई थी। जैसे इसकी जी कटिंग यहाँ लगी हुई है, 15 year old boy dies of rare amoeba infection in Kerala. उस समय भी ये बहुत हाईलाइट हुआ था, जैसा मैंने आपको शुरू में बताया था। तो आप देखोगे भारत में लगभग 20 मामले इसके सामने आए हैं, जिसमें से 7 मामले केरल से देखने को मिले हैं। केरल से ही केवल 7 मामले आए। क्यों? केरल में कई सारी झीलें हैं, नदियां हैं और इस तरह के दशाएं या जलवायु स्थितियां हैं कि ये जो अमीबा है ये काफ़ी ज़्यादा पनप सकता है। तो 2016 में केरल में इसकी पहली घटना दर्ज की गई थी अलप्पुझा में। उसके बाद से कई सारे एरियाज में समय समय पर संक्रमण हमें देखने को मिले हैं। तो अगर आप लोग भी ऐसी किसी जगह पर जाते हैं तो थोड़ा ध्यान रखिए, क्योंकि ऐसे मामले भी जब सामने आ रहे होते हैं एक बार चेक कर लीजिए कि उस जगह की वाटर पार्क की या पानी में जो खेल हो रहा है उसकी साफ सफाई किस स्तर पर हुई है। तो जहाँ पर ऐसे नदी तालाब में ना उतरे जहाँ पर आपको इस तरह के संभावना लग सकती है। एक प्रश्न है जिसको आप कोशिश करें कि सॉल्व कर पाएँ, Naegleria Fowleri के लिए संक्रमण का प्राथमिक तरीका क्या है, कैसे ये संक्रमित करता है? ऑप्शन ए है दूषित पानी का सेवन, यानी आप पानी को पी लें। दूसरा है मच्छर अगर आपको काट जाए। तीसरा है नासिका मार्ग से प्रवेश, और चौथा है दूषित पानी अगर आपके त्वचा के संपर्क में आ जाए। ठीक है, कमेंट सेक्शन में जल्दी से इस कठिन से सवाल का आपको जवाब देना है। मैं बताइएगा कि क्या आपने इसके बारे में पहले कभी सुना था या पहली बार है आज जब आप इसके बारे में जान रहे हैं। ठीक है, आपसे मिलते हैं अगले किसी विशेष टॉपिक पर। पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।